राधे राधे फ्रेंड्स, आज सुबह के ब्रेकफास्ट में हम बनाएँगे ज्वार और रागी का चीला, यानी कि मल्टीग्रेन आटा का चीला। तो इनको बनाने के लिए मैंने एक कटोरी रागी का आटा, एक कटोरी ज्वार का आटा, एक छोटी कटोरी चना का आटा यानी कि बेसन और एक छोटी कटोरी गेहूँ का आटा लिए हैं। अब सभी आटा को हम एक बड़े से बॉल में डाल देंगे, ज्वार का आटा, रागी का आटा, चना का आटा और गेहूँ का आटा। तो सारे आटा को मैंने डाल दिया है। अब इनमें हम एक चम्मच अजवाइन डालेंगे, एक चम्मच कुटा हुआ लाल मिर्च डालेंगे, आप चाहें तो चिली फ्लेक्स भी डाल सकते हैं, आधा चम्मच खड़ा जीरा डालेंगे। सभी आटा को हम एक साथ अच्छे से मिला लेंगे। तो मैंने कुछ सब्जियों को बारीक बारीक काटा है, आप कोई भी सब्जी अपने मनपसंद का डाल सकते हैं। तो पत्ता गोभी, गाजर, शिमला मिर्च, एक बारीक कटा हुआ प्याज, बारीक कटा हुआ हरी मिर्च, बारीक कटा हुआ लहसुन। लहसुन हरी मिर्च को आप पीस कर भी डाल सकते हैं और ये धनिया की पत्ती। अब सारी सब्जियों को हम अच्छे से मिला लेंगे। आप चाहें तो सब्जी के बगैर भी बना सकते हैं या फिर अपने पसंद की कोई भी सब्जी डाल सकते हैं। आप इनमें से एक आटा को स्किप भी कर सकते हैं। अब हम थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर अच्छे से हम घोल लेंगे। चीला बनाने लग बैटर को हम तैयार कर लेंगे। एक साथ ज़्यादा पानी नहीं डालना है, थोड़ा-थोड़ा पानी डालते जाएंगे और हम घोल को अच्छे से तैयार कर लेंगे। तो मैंने थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर अच्छे से मिला लिया है। इनको हम ज़रा सा ढक कर रख देंगे। थोड़ी देर मैंने ढक दिया था। अब स्वाद के अनुसार हम नमक डालेंगे। नमक को भी अच्छे से मिला लेंगे बैटर के साथ। तो ये देखिए हमारा चीला बनाने लायक अब बैटर हमारा तैयार है। अब चूल्हे पर हम एक तवे को चढ़ा देंगे। लोहा का तवा मैंने चढ़ाया है, आप चाहे तो नॉन स्टिक में भी बना सकते हैं। ज़रा सा हम तेल डालेंगे। इन पे दो या तीन करची हम सब्जी और मल्टीग्रेन आटा के मिश्रण को डालेंगे। इस तरह से अच्छे से फैला देंगे। आपको अगर छोटे छोटे चीला बनाना है तो आप थोड़ा सा कम ही बैटर डालें। मैं बड़े साइज़ का ही चीला बना रही हूँ। इस तरह से फैला देंगे और थोड़ी देर हम इनको पकने देंगे। तो एक तरफ जब अच्छे से सीख जाएंगे तब ऊपर से हम ज़रा सा ऑयल लगाएंगे और इनको हम धीरे से पलट देंगे। ये बहुत ही आसानी से पलट जाते हैं। इनको बनाना बहुत ही आसान है। ये खाने में भी बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। ये बहुत ही हेल्दी होता है। इस चीला को आप ब्रेकफास्ट या डिनर में भी खा सकते हैं, लंच में भी खा सकते हैं। तब दोनों साइड हम पलट पलट कर अच्छे से इनको सेंक लेंगे। आँच को मीडियम रखना है, आँच को ज़्यादा तेज़ नहीं रखना है, नहीं तो चीला हमारा जल जाएगा। तो मैंने दोनों साइड अच्छे से पका लिया है। तो ये हमारा एक चीला बनकर तैयार हो गया। इसी प्रकार से हम सारे चीला को बनाकर तैयार कर लेंगे। बस ज़रा सा तवे पर ऑयल को ग्रीस करना है। आप कोई भी ऑयल डाल सकते हैं, घी या बटर में भी बना सकते हैं। ज़रा सा ऑयल ग्रीस करना है और दोनों साइड पलट पलट कर अच्छे से हम सेक लेंगे। तो ये हमारा स्वादिष्ट रागी और ज्वार का चीला बनकर तैयार हो जाएगा।
तो सारा हमारा बन गया है। अब ये लास्ट में एक चीला बचा है, उनको भी हम अच्छे से बना लेंगे। थोड़ा सा ज़्यादा है बैटर तो उनको डालकर हम एक बड़ी साइज़ का ही चीला बना लेंगे। और ये हल्का सा सीख जाएँगे, तब इनको हम पलट लेंगे और दोनों साइड पलट कर अच्छे से सेक लेंगे। बनाना बहुत ही आसान है। आप लोग भी एक बार इस तरह से ज़रूर ट्राई करें। तो आज के ब्रेकफास्ट का चीला हमारा बनकर तैयार हो गया। बस मैंने चीला ही बनाया है, इनको हम दही के साथ सर्व करेंगे। आप चाहे तो सब्जी के साथ भी खा सकते हैं। तो चलिए ब्रेकफास्ट को हम सर्व कर लेंगे। दही हमारी बहुत अच्छी जम गई है। गर्मी के मौसम में दही के लिए कोई प्रॉब्लम नहीं होता है। तो दही को मैंने सर्व कर लिया है। अचार और सलाद को भी हम रख दिए हैं ब्रेकफास्ट के साथ। अब ये मल्टीग्रेन आटा का चीला जो कि खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। तो फ्रेंड्स, वीडियो अच्छे लगे तो लाइक करें, कमेंट्स करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और आप लोग भी इस तरह से ज़रूर एक बार बनाकर ट्राई करें। Thank you friends.